One welcome back to our class. आज की हमारी क्लास उत्तराखंड की क्लास है और उत्तराखंड से रिलेटेड जो शिक्षा एजुकेशन से रिलेटेड जो डिपार्टमेंट्स हैं, सारी चीज़ें हैं, जो जो योजनाएँ बनी हैं, वो सब आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला है कि उत्तराखंड शिक्षा एवं परीक्षा परिषद बोर्ड। जो उत्तराखंड शिक्षा का बोर्ड है, परीक्षा परिषद बोर्ड है, वो कहाँ है? वो है रामनगर नैनीताल। जो यूके बोर्ड से पढ़े रहते हैं उन्हें पता भी होता है कि रामनगर नैनीताल में हमारा बोर्ड है। उसके बाद है कि राज्य शैक्षणिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद S C E R T, तो ये जनवरी टू थाउजेंड टू से नरेंद्र नगर टिहरी में है। और इसमें क्या होता है कि जो टीचर्स होते हैं उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि बच्चों को पढ़ाने से रिलेटेड उनके कॉपीज़ चेक वगैरह सब चीज़ की यहाँ पे ट्रेनिंग का वो ट्रेनिंग दी जाती है। उसके बाद है उच्च शिक्षा निदेशालय। निदेश निदेशालय होता है आपका, तो जो निदेशालय है आपका उच्च शिक्षा के लिए यानी कि हायर एजुकेशन के लिए, वो है हल्द्वानी नैनीताल में। इसके अलावा जो प्राविधिक शिक्षा यानी टेक्निकल जो शिक्षा होती है उसका जो निदेशालय है वो आपका श्रीनगर पौड़ी में। तो आपको दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। उसके बाद है कि उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद। सेम टेक्निकल का अगर टेक्निकल एजुकेशन और परीक्षा परिषद की बात की जाए तो वो रुड़की में। ये तीनों चीज़ें आपको अच्छे से समझनी है कि उच्च शिक्षा निदेशालय आपका हल्द्वानी नैनीताल में है, उसके बाद प्राविधिक कहाँ है और उसके बाद प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद कहाँ है। अब जो शिक्षा से रिलेटेड कार्यक्रम और योजनाएं चली थी, कुछ शायद मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ जब मैंने आपको योजना वाला चैप्टर बताया था, जैसे कि स्कूल चलो अभियान। स्कूल चलो अभियान एक जुलाई 2001 से शुरू हुआ है और ये है आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना। इसमें आपने देखा होगा कि छः से चौदह साल तक के सभी बच्चों को अनिवार्य शिक्षा देने का प्रावधान है। फिर है विशेष छात्रवृत्ति योजना। विशेष छात्रवृत्ति योजना पूर्व सैनिक के बच्चों के लिए है जिन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ में एटी परसेंट या उससे ज़्यादा जो अंक लाते हैं, तो टेंथ वाले बच्चों को बारह हज़ार, ट्वेल्थ के पंद्रह हज़ार, जबकि ग्रेजुएशन वाले बच्चों को अठारह हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति स्कॉलरशिप इसमें मिलती है। शिक्षा आचार्य योजना, इसके तहत जो है एक से कक्षा एक से पाँच तक निःशुल्क पुस्तकें दी जाएंगी। तो शिक्षा आचार्य योजना ये थोड़ा नाम से हटके इसका काम है। तो जिस जिस जो जो मैंने आपको पहले भी बताया है कि जिनमें नाम थोड़ा अलग हो और काम अलग हो तो उस पर थोड़ा विशेष ध्यान दीजिए। फिर है कि विकलांग विद्यालय, तो तेरह विकलांग विद्यालय इस समय हमारे राज्य में बने हुए हैं। फिर है काल्प। काल्प की फुल फॉर्म क्या है? कंप्यूटर एडेड लर्निंग एंड कार्यक्रम, लर्निंग कार्यक्रम।
ई क्लास योजना। ई क्लास योजना के तहत क्या किया जाता है कि नौ से बारह, नाइन टू ट्वेल्थ में गणित और विज्ञान के विषय जो होते हैं, तो यहाँ गवर्नमेंट स्कूल में भी यहाँ किया जाता है कि मल्टीमीडिया यानी सीडी वगैरह के थ्रू उनको क्लास दी जाती है ई क्लास योजना में। फिर है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, जिसे रमसा भी कहते हैं। इसके तहत क्या होता है, केंद्र के सहयोग से 750 विद्यालयों में उन्नति कार्यक्रम भी इसमें चलाया जा रहा है। पहले तो रमसा जो है केंद्र के सहयोग से चलती है, 750 विद्यालयों में चल रहा है और उन्न, इसी के तहत उन्नति कार्यक्रम भी चलाया जा रहा है, जो कि आपका जिसमें जो नाइन्थ और टेंथ के बच्चे होते हैं उन्हें अंग्रेजी की शिक्षा दी जाती है और उनमें आत्मविश्वास जो होता है, उनका कॉन्फिडेंस लेवल होता है, उसको बढ़ाया जाता है अंग्रेजी की शिक्षा देकर उन्हें। फिर है आरोही परियोजना। आरोही परियोजना आपकी मई 2002 से शुरू हुई है और इसमें जो भी विद्यालय में अध्यापक है, विद्यार्थी है, उनको कंप्यूटर प्रशिक्षण दिया जाता है, जिसमें जो कंपनी सहायता कर रही है वो है आपकी माइक्रोसॉफ्ट और इंटेल। दो कंपनियां हैं जो आरोही परियोजना में लगी हुई हैं। और इसके तहत जो शिक्षकों को ट्रेनिंग दी जाती है वो दी जाती है माइक्रोसॉफ्ट एकेडमी देहरादून में, देहरादून से। फिर है राजीव गांधी नवोदय विद्यालय। उत्तराखंड या हो या देश में दो टाइप के नवोदय चलते हैं। हमारे उत्तराखंड में चलते हैं राजीव गांधी नवोदय विद्यालय, ये राज्य सरकार की परियोजना है। एक दूसरे नवोदय होते हैं जवाहर परि जवाहर नवोदय, जो कि है आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की सेंट्रल गवर्नमेंट के नवोदय होते हैं। तो राजीव गांधी नवोदय है, ये चलते हैं छः से बारह तक के और राज्य सरकार की परियोजना है। और इसमें क्या है कि सेवेंटी फाइव परसेंट जो बच्चों के लिए आरक्षण है वो है ग्रामीण बच्चों के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट। इसके अलावा फिफ्टी परसेंट बालिकाओं के लिए भी है, गर्ल्स गर्ल्स के लिए भी आपका फिफ्टी परसेंट का आरक्षण है। फिर है एक तो है राजीव गांधी नवोदय विद्यालय और दूसरे होते हैं राजीव गांधी अभिनव आवासीय विद्यालय। ये केवल बालकों के होते हैं, गरीब बालकों के लिए। जैसे एक होते हैं कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय, तो कस्तूरबा गांधी जो विद्यालय है ये केवल लड़कियों के लिए है, गरीब लड़कियों के लिए है। इसमें एस सी एस टी की लड़कियों को ज़्यादा रिजर्वेशन है। तो सेम ऐसे ही होता है राजीव गांधी अभिनव आवासीय विद्यालय, ये बालकों के लिए है। फिर है श्यामा प्रसाद मुखर्जी अभिनव विद्यालय, ये राज्य के पांच जिलों में स्थित है। अब अगली है शिक्षा बंधु योजना। शिक्षा बंधु योजना क्या होती है कि जो हमारे इंटीरियर स्कूल्स होते हैं ग्रामीण शिक्षा में, उसमें ऐसे स्कूल्स होते हैं जहाँ पे टीचर्स अवेलेबल नहीं होते, तो वहाँ पे रखे जाते हैं शिक्षा बंधु या फिर शिक्षा मित्र, जिन्हें कि तेरह हज़ार रुपये का मानदेय कुछ मिलता है, तेरह या चौदह हज़ार का मानदेय उन्हें मिलता है। तो शिक्षा बंधु योजना के तहत ही शिक्षा मित्र या फिर शिक्षा मित्र लगाए जाते हैं, जिन्हें शिक्षा बंधु भी कहा जाता है। फिर है मिड डे मील। तो मिड डे मील जनरली सबको पता होता है, एक से आठ तक के बच्चों को दोपहर का भोजन मिल दिया जाता है इसमें।
अब यहाँ पे आ गया कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय, राज्य के बारह जिलों में स्थित है कस्तूरबा गांधी, और ये भी केंद्र सरकार की परियोजना है। फिर है देवभूमि मुस्कान योजना, ये आपकी 2009 से चल रही है और इसके लिए 41 इकतालीस शिक्षा के केंद्र चयनित किए गए हैं जहाँ पे निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। अब है आदर्श स्कूल, तो आदर्श स्कूल है एक और एक अब बन रहे हैं हमारे यहाँ अटल आदर्श स्कूल, तो वो अलग है। अभी तक यहाँ पे आदर्श विद्यालय चल रहे थे। जिले के एक जिले में जो होगा, हर जिले में एक इंटर कॉलेज और एक ब्लॉक में जूनियर हाई स्कूल जो होते हैं उनको एक आदर्श स्कूल बनाया जाता है। अब है आर टी दो हज़ार नौ, इसके बारे में आप डिटेल से पढ़ चुके हो पहले भी। फिर है कि रूम टू रीड कार्यक्रम, अब ये पूछा जा सकता है कि रूम टू रीड कार्यक्रम किस जिले का कार्यक्रम है, तो ये है हरिद्वार। इसमें क्या है कि प्रत्येक इसमें जो है पुस्तकालयों की व्यवस्था की गई है कि बच्चे जो पठन पाठन करना चाहे वो पुस्तकालयों में कर सकते हैं, यानी कि लाइब्रेरीज में कर सकते हैं। यूप्रोब कार्यक्रम, तो इस कार्यक्रम के तहत, यूप्रोब कार्यक्रम के तहत जलवायु और मौसम की जानकारी दी जाती है। तो इसमें कुछ विद्यालय चयन किए जाते हैं, चयनित माध्यमिक विद्यालयों में, और उसमें दी जाती है जलवायु और मौसम से रिलेटेड जानकारियाँ। अब है उच्च शिक्षा के संस्थान, हायर एजुकेशन के जो संस्थान हैं वो कहाँ कहाँ हैं, कौन कौन से हैं। जैसे कि आपको ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की जो आईआईटी है रुड़की, वो कैसे बना था और कब बना था। तो ये सबसे पहले एक तो ये देश का और एशिया का सबसे पुराना इंजीनियरिंग कॉलेज है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि देश एश, अगर एशिया का भी आएगा तो वो भी आईआईटी रुड़की है और देश का भी आएगा तो वो भी आईआईटी रुड़की है। फिर है कि पहले ये जब बना कब था, तो जब अठारह सौ सैंतालीस का टाइम टाइम था, तो उस टाइम पे जब गंगा नहर का निर्माण हो रहा था, मैंने आपको उस टाइम पे भी बताया था, तो उसके जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड वर्क थे उसके उसके टाइम पे ये आपका बना था। और उस टाइम इसका नाम क्या था, अठारह सौ चौवन में बना और इसका नाम रखा गया Thompson college of civil engineering, क्योंकि सिविल रिलेटेड वर्क यहाँ पे हो रहा था, सिविल इंजीनियरिंग बना था। फिर इसका नाम उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद बन गया थॉमस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, अठारह सौ चौवन में बना है। ठीक है, उस टाइम तक के, केवल सिविल था। अट्ठा उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, स्वतंत्रता के बाद इसका नाम, इसके नाम से सिविल हटा के केवल इसे Thomas Thomas college of engineering कर दिया गया। फिर उन्नीस सौ उनपचास में यानी 1949 में ये बना विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी, रुड़की विश्वविद्यालय, और ये भारत का पहला टेक्निकल विश्वविद्यालय भी है, टेक्निकल विश्वविद्यालय भी है। उसके साथ साथ ये सबसे पुराना इंजीनियरिंग कॉलेज भी है। अभी तक ये केवल विश्वविद्यालय था और 21 सितंबर 2001 को इसे बनाया गया आई I T. और ये कौन सा आईआईटी बना था देश का? ये बना था देश का सातवां आईआईटी। अब रुड़की आईआईटी की बात हो गई, अब आता है जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। तो जो देश के देश अब हाँ अभी ऊपर देश का प्रथम आपका टेक्निकल सॉरी इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा था? आईआईटी रुड़की। अब अगर देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय बात की जाए तो वो कौन है? जीबी पंत कृषि विद्या विद्या विश्वविद्यालय, जो कि बना है आपका सात नवंबर, सत्रह नवंबर 1960 को पंतनगर में। और प्रथम कुलपति की अगर बात की जाए तो प्रथम कुलपति थे इसके doctor Kenneth Anthony Parker Stevenson. तो ये प्रथम कुलपति थे, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये याद रखना जरूरी है कि ये देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है। अब है वीरचंद्र सिंह गढ़वाली औद्योगिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय। वानिकी आपका वन से रिलेटेड होता है, तो ये आपका है भरसार। ये भरसार आपका पौड़ी में स्थित है, थलीसैंण के पास है भरसार। तो ये आपका दो हज़ार ग्यारह में बना था वीरचंद सिंह गढ़वाली, लेकिन पहले इसके आगे वीरचंद्र सिंह नहीं था, ये केवल गढ़वाल औद्योगिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय था। इसके बाद इसमें जोड़ा गया 2015 में वीर शब्द वीरचंद्र सिंह गढ़वाली नाम, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली के नाम से इसको 2015 से जाना जाता है। अब है आपका गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार। तो सबसे पहले ये जो गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय ये बना था 1900 में, नाइन उन्नीस सौ में स्वामी हर श्रद्धानंद जी के द्वारा पंजाब के गुजरांवाला में बना था। लेकिन फिर इसे 1902, 2 मार्च 1902 में इसे हरिद्वार के कांगड़ी नामक स्थान पर ले आया गया और 1924 में 1924 में इसे शिफ्ट कर दिया गया कनखल ज्वालापुर हरिद्वार में। तो तीन चीज़ें हैं कि कब बना था और कब ये शिफ्ट हुआ था उत्तराखंड उत्तराखंड में। पहले तो हरिद्वार में ही कांगड़ी में था, फिर ये कनखल ज्वालापुर में हो गया और उन्नीस सौ बासठ में इसे दर्जा मिला गया, यूनिवर्सिटी का विश्वविद्यालय का दर्जा इसे दिया गया। अब है H N B Hemvanti Nandan Bahuguna Garhwal विश्वविद्यालय है। तो जब यहाँ राज्य आंदोलन भी चल रहे थे, उसके साथ साथ यहाँ एक विश्वविद्यालय की भी मांग चल रही थी। तो श्रीनगर में और नैनीताल में दोनों जगह यहाँ गढ़वाल विश्वविद्यालय खोला गया और नैनीताल में कुमाऊं विश्वविद्यालय खोला गया। तो ये कब बना था? 1973 में, 1973 में और 1989 में, उन्नीस सौ उनब्बे में इसके नाम के आगे एच एन बी नाम जोड़ा गया। उससे पहले केवल गढ़वाल विश्वविद्यालय था। और मेन बात आती है कि इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी, केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा कब से दिया गया? तो ये आपका 15 जनवरी 2009 को एच एन बी को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया।
अब है श्रीदेव सुमन विश्वविद्यालय, तो जो टिहरी परिसर है वहाँ पे ये चलता है और इसका नाम, ये किस नाम से चलता है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय उत्तराखंड विश्वविद्यालय के नाम से चलता था पहले। पहले तो ये था कि ये एच एन बी, अब जैसे आप देखते हो कि जो प्राइवेट एजुकेशन होती है वो अब श्रीदेव सुमन विश्वविद्यालय पहले एच एन बी भी कराता था, तो एच एन बी का ही जो परिसर था, टिहरी वाला परिसर था, उसको बना दिया गया उस टाइम पे अगस्त 2010 से, क्योंकि एच एन बी सेंट्रल यूनिवर्सिटी बन चुकी थी तब। अब उस टाइम तक चलता था ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय उत्तराखंड विश्वविद्यालय के नाम से, लेकिन 2020 से इसके आगे इसको श्रीदेव सुमन के नाम से जाना जाता है। आप यहाँ पे करेक्शन कर सकते हैं, यहाँ पे 2020 नहीं है, 2012 से इसको श्रीदेव सुमन के नाम से इस यूनिवर्सिटी को जाना जाता है। पहले इसे पंडित दीनदयाल उपाध्याय उत्तराखंड विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता था। अब कुमाऊं विश्वविद्यालय जैसे गढ़वाल में गढ़वाल विश्वविद्यालय था, सेम उसी टाइम पे मैंने आपको बताया कि नैनीताल में 1973 में कुमाऊं विश्वविद्यालय खुला था। फिर है देव संस्कृति विश्वविद्यालय, ये आपका शांतिकुंज में है और 22 मार्च 2002 को हरिद्वार में बना था, शांतिकुंज हरिद्वार में, और इसका जो संचालन किया जाता है वो किया जाता है वेद माता गायत्री ट्रस्ट के द्वारा। अब दूसरा है एक पतंजलि योग, पतंजलि विश्वविद्यालय, तो ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है, डीम्ड विश्वविद्यालय है और ये खुला आपका 25 मार्च 2006 को हरिद्वार में और स्वामी रामदेव जी के द्वारा चलाया जाता है, ये आपको पता ही है। फिर एक है स्वामी, एक तो है स्वामी रामदेव जी द्वारा चलाया गया पतंजलि विश्वविद्यालय, एक है स्वामी राम हिमालयन विश्वविद्यालय जो जॉली ग्रांट वाला है। तो स्वामी राम द्वारा ये 1989 में जॉली ग्रांट में शुरू हुआ था, Himalayan institute of hospital trust के नाम से, और 2007 में मिला था इसे डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा, डीम्ड विश्वविद्यालय। और अगर क्वेश्चन बने कि उत्तराखंड का प्रथम मेडिकल कॉलेज कौन है, प्रथम मेडिकल यूनिवर्सिटी कौन है, तो दोनों यही है। प्रथम मेडिकल कॉलेज भी है, उसके बाद प्रथम मेडिकल यूनिवर्सिटी भी स्वामी राम हिमालयन विश्वविद्यालय है। फिर कि संस्कृत विश्वविद्यालय, ये आपको पता है कि संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ है, आपका हरिद्वार में है। फिर है इनका जो सेंटर है वो कहाँ है, हरिद्वार में है। तकनीकी टेक्निकल विश्वविद्यालय का यू टू यू का है आपका देहरादून में है। फिर आयुर्वेद का कहाँ है, आयुर्वेद विश्वविद्यालय का ये आपका 2009 से है और देहरादून में है, और इसके पांच आयुर्वेदिक कॉलेज चल रहे हैं। फिर है चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय, ये भी आपका देहरादून में है। तो ये सारे आपके विश्वविद्यालय हो गए हैं। फिर आपकी तकनीकी शिक्षा, टेक्निकल जो शिक्षा है तो इससे रिलेटेड कुछ जैसे आप पॉलिटेक्निक कॉलेजेस हो सकते हैं जो इम्पोर्टेंट है। तो एक है रुड़की का के एल पॉलिटेक्निक रुड़की, जो कि बना था आपका 1956 में। इसके बाद है आईआईटी रुड़की। आईआईटी कहाँ है? यहाँ पे रुड़की में है। एनआईटी कहाँ पे है? सुमाड़ी श्रीनगर में। पहले इसकी क्लासेस जो थी वो श्रीनगर में ही चलती थी। अब है रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज, ये आपका द्वारहाट अल्मोड़ा अल्मोड़ा में है कुमाऊं इंजीनियरिंग कॉलेज। फिर कि राज्य का सबसे पहला महिला इंजीनियरिंग कॉलेज ये था डब्ल्यू आई टी, ये आपका बना था सुद्दोवाला देहरादून में। ये पहले पॉलिटेक्निक था, इसे फिर राज्य का पहला इंजीनियरिंग महिला इंजीनियरिंग कॉलेज बना दिया गया था। अब आती है बात चिकित्सा शिक्षा की, मेडिकल शिक्षा की है तो एम्स सबसे पहले दिमाग में एम्स में आता है, एम्स ऋषिकेश है जो। तो तो अगर एम्स की बात की जाए तो एम्स शुरू कब हुआ था? ये केंद्र सरकार के द्वारा फरवरी 2004 से शुरू, मतलब कार्य इसका बनना शुरू हो गया था, लेकिन कार्य करना इसने कब से शुरू किया है? एम्स ने फरवरी 2014 से, ठीक 10 साल बाद एम्स ने शुरू वहाँ पे कार्य करना शुरू किया ऋषिकेश में। उसके बाद है सुशीला तिवारी मैम चिकित्सालय, तो ये है आपका हल्द्वानी नैनीताल में, और कुमाऊं विश्वविद्यालय के द्वारा ये चलता है, और राज्य का प्रथम पैरामेडिकल संस्थान भी यही है। उसके साथ ही कैंसर का जो है हॉस्पिटल भी यहाँ पे चलता है। अब है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली राजकीय मेडिकल कॉलेज, तो ये है आपका श्रीनगर में, और ये कब से कब से शुरू हुआ था? ये हुआ था 7 जुलाई 2008 से मुख्यमंत्री भुवन चंद्र खंडूड़ी की जी के द्वारा, और एमबीबीएस की यहाँ पे 100 सीट्स हैं। अब है चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय जो कि देहरादून में है और 2013 से है। आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय देहरादून ये आपका 2009 से है। अब राज्य के जो प्रमुख संगठन है, संस्थान है या फिर संग्रहालय है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। लोक सेवा आयोग, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग कब से कार्य कर रहा है? अप्रैल 2001 से। और इसमें कितने सदस्य होते हैं? तो इसमें एक अध्यक्ष होता है उत्तराखंड लोक सेवा और चार इसके सदस्य होते हैं। तो पहला अध्यक्ष पहले अध्यक्ष जो थे वो थे आपके एनपी नवानी, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष एनपी नवानी जी थे। अब है आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान, जिसे एरीज के नाम से भी का, का, जाना जाता है। तो यहाँ पे देखिए आप, तारा तथा सौर भौतिकी, जो आपका स्टार्स और ये सोलर सिस्टम से रिलेटेड भौतिकी फिजिक्स होती है, इसमें रिसर्च की जाती है एक तो इसमें।
और सबसे पहले वैधशाला उन्नीस सौ चौवन में राजकीय वैधशाला ये सबसे पहले लगाई गई थी वाराणसी उत्तर प्रदेश में 54 में। उसके बाद ये 1955 में शिफ्ट हुई थी नैनीताल के शेर के डांडा पहाड़ी पे। फिर 1961 में ये हुई थी मनोरा पहाड़ी में और 2000 से 2004 तब ये आ गई है उत्तराखंड सरकार के अधीन और 2004 से 2000 ज़ीरो सॉरी 2000 से 2004 तक तो रही है उत्तराखंड सरकार के अधीन और 2004 के बाद से ये स्वायत्त शासी शासी संस्था है, मतलब ये अपनी संस्थान है। और और इसको जो फंडिंग मिलती है वित्त पोषित किसके द्वारा है, ये है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार द्वारा इसे वित्त वित्त जो है दिया जाता है। और 30 मार्च 2016 से यहाँ पे 2450 मीटर की हाइट पे, जो कि देवस्थल नामक स्थान पे एशिया के सबसे बड़े ऑप्टिकल दूरबीन को यहाँ पे स्थापित किया गया है। और किसके सहयोग से किया गया है, ये बेल्जियम और भारत और बेल्जियम दोनों के सहयोग से यहाँ पे ये दूरबीन को स्थापित किया गया है। अब है वन वन भारतीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून एफआरआई, ये आपको मैंने पहले भी बताया है जब वन वाला चैप्टर हुआ था 1906 में, उससे पहले इसका नाम कुछ और था, पर 1906 से इसका नाम एफआरआई है। अब है भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान संस्थान, तो ये आपका स्थित है मुक्तेश्वर नैनीताल में और इसे कहा जाता है भारत में पशु चिकित्सा विज्ञान का मक्का। मक्का मुस्लिम लोगों का बहुत पवित्र स्थान है, इसलिए इसको उपाधि दी गई है भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान का मक्का। तो जो इसका शुरू में नाम शुरू किया गया था वो था आपका उन्नीस सौ तिरानवे में, अठ, सॉरी अठारह सौ तिरानवे में डॉक्टर अल्फ्रेड लिंगार्ड के द्वारा इसका नाम था इंपीरियल बैक्टीरियोलॉजिकल। फिर 1925 से इसका नाम शुरू नाम हुआ imperial imperial institute of veterinary और जो 1947 के बाद यानी स्वतंत्रता के बाद इसका नाम भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान संस्थान हो गया। अब यहाँ पे है आपका, यहाँ पे प्रिंट मिस हो गया है, भारतीय सर्वेक्षण विभाग, जो सर्वे है आपका सर्वेक्षण विभाग है, जो आपने देहरादून में भी जो रहते होंगे उन्होंने देखा होगा सर्वे चौक, तो ये बना था आपका 1767 में बंगाल में बना था और 1942 में इसे देहरादून शिफ्ट कर दिया गया था। और जो नाइनटीन सॉरी 1852 में इसके जो महासर्वेक्षक थे जिनका नाम था एवरेस्ट। तो अब आपको पता चलेगा कि विश्व की जो सबसे ऊंची चोटी है एवरेस्ट, उसका नाम एवरेस्ट क्यों है? तो वो उन, वो एवरेस्ट नाम इन्हीं की वजह से हुआ था कि क्योंकि इन्होंने उसकी हाइट थी जो, वो उसकी हाइट को ज्ञाता, ज्ञात किया था, जो कि आपकी two nine double two zero आई थी। आ, इसी वजह से उसका फीट आई थी, ये फीट में थी, इसी वजह से उनका नाम, इसका नाम क्या हो गया था, एवरेस्ट पड़ा था। और उस टाइम पे चोटी एक्स वी करके इसका नाम था। एक तो ये हो गया। ऊपर से दूसरा जो काम था वो था कि भारत का प्रथम डाक टिकट था वो इसी विभाग ने जारी किया था अठारह सौ चौवन में। तो यहाँ पे आप नोट कर लीजिएगा, ये मिस हो गया है, भारतीय सर्वेक्षण विभाग, ये कि ये कहाँ पे आपका देहरादून में स्थित है। अब है भारत जो प्रमुख संग्रहालय है उत्तराखंड के, तो देहरादून वन संग्रहालय ये सबसे पुराना है, एफ आर आई में ही है, नाइनटीन फोर्टीन से, उन्नीस सौ चौदह से है। पंडित गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय अल्मोड़ा, इसमें सांस्कृतिक संपदाओं का जो है वो कलेक्शन किया गया है, ये आपका नाइनटीन सेवेंटी नाइन पे है। अब है Jim Corbett national park museum Kaladhungi, ये नैनीताल में स्थित है, जिम कार्बेट के नाम से है और उनकी बुक थी मैन ईटर ऑफ कुमाऊं, ये उनकी एक पुस्तक थी। फिर है लोक संस्कृति संग्रहालय खुटानी भीमटा भीमताल, तो ये इसकी जो इसको जो स्थापित किया था वो किया था डॉक्टर यशोधर मठपाल जी द्वारा, डॉक्टर यशोधर मठपाल जी। फिर है, फिर है हिमालय पुस्तक पुरातत्व संग्रहालय 1980 में है, 80 से एच एन बी श्रीनगर में स्थित है। तितलियों का संग्रहालय ये आपका भीमताल नैनीताल में है और फ्रेडरिक स्मेटा ने इसकी खोज की थी, मतलब इनके द्वारा ही वहाँ पे तितलियों को संग्रहित किया गया हुआ है। फिर है मौलाराम चित्र संग्रहालय, तो ये भी आपका श्रीनगर में है। फिर है कि हिमालयन संग्रहालय उत्तरकाशी, ये आपका नेहरू पर्वतारोहण संस्थान में स्थित है उत्तरकाशी में, नवंबर 1965 से इसकी स्थापना हुई थी। फिर है हिमालयन दो, देखिए एक तो हिमालय संग्रहालय उत्तरकाशी है और एक हिमालय संग्रहालय 2005 जो कि गढ़वाल सॉरी कुमाऊं विश्वविद्यालय के इतिहास विभाग में स्थित है। और यहाँ पे जो महात्मा गांधी जी कुमाऊं में आए थे तो उनके जो चित्र लिए गए थे वो सारे यहाँ पे संग्रहित करके रखे गए हैं। अब जो आपका टॉपिक है वो है परिवहन तंत्र, परिवहन एवं संचार। यहाँ पे कितने टाइप के परिवहन है, एक तो हमारा आपका रोड वाला हो गया, सड़क मार्ग हो गया, दूसरा आपका रेल मार्ग हो गया और तीसरा आपका हवाई मार्ग हो गया। तो तीन प्रकार के मार्ग उत्तराखंड में हैं। अब देखते हैं कि सड़कों का कौन-कौन से क्वेश्चन सड़कों से रिलेटेड बन सकते हैं। क्वेश्चन जो मोस्टली पूछा जाता है वो एनएच से पूछा जाता है, नेशनल हाईवे कौन सा सबसे बड़ा है, सबसे छोटा कौन सा है, या फिर बद्रीनाथ किस नेशनल हाईवे पे स्थित है, केदारनाथ, जो चार धाम है वो आपको अच्छे से याद रखने हैं, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री। तो सड़कों की अगर लंबाई और संख्या देखी जाए तो वो गढ़वाल मंडल में अधिक है कुमाऊं मंडल से। और एक और क्वेश्चन है कि अभी जो बन रहा है ये निर्माणाधीन है, ये बन रहा है आपका रामनगर से कोटद्वार तक, और इसकी इस इस जो मार्ग को क्या नाम दिया गया है, इसको बोला जाता है कंडी मार्ग या फिर माउंटेन मार्ग। तो इसके तहत क्या होगा कि जो रामनगर से नैन कोटद्वार की जो डिस्टेंस हो जाएगी वो मात्र 88 किलोमीटर हो जाएगी और ये राज्य के अंदर ही अंदर आएगा। अभी हमें यूपी होते हुए आना पड़ता था तो ये अंदर ही अंदर काटते हुए आएगा। तो ये क्वेश्चन एक करंट का भी है, ये आ सकता है। अब राष्ट्रीय राजमार्ग कितने हैं उत्तराखंड में? 20 है। सबसे लंबा जो है वो है आपका 58 और सबसे छोटा है 72 ए। सबसे लंबा हो गया अट्ठावन, सबसे छोटा हो गया बहत्तर ए। और एक और क्वेश्चन था कि जनता द्वारा निर्मित सड़क कौन सी थी जो पूरी जनता ने बनाई थी अपने आप, तो ये बनी थी आपकी 1950 और 60 के बीच में छप्पन किलोमीटर। ये थी चौंदकोट जनशक्ति मार्ग जो कि पौड़ी में स्थित है। चौंदकोट के लोग बहुत मेहनती होते हैं ऐसा कहा जाता है, और चौंदकोट जनशक्ति मार्ग पौड़ी में पौड़ी जो कि पौड़ी में स्थित है और छप्पन किलोमीटर की सड़क थी, पूरी लोगों ने बनाई थी खुद। अब है कि सड़क अब है कि सड़क परिवहन चालक प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है, तो ये चार जगह स्थित है, देहरादून, पौड़ी, अल्मोड़ा और हल्द्वानी। और राज्य में जो यूके सीरीज़ आप देखते होंगे नंबर प्लेट्स पे यूके, ये सीरीज़ कब से स्टार्ट हुई थी? ये हुई थी एक नवंबर 2007 से, यानी कि जब उत्तराखंड उत्तरांचल से उत्तराखंड बना था तब उसके बाद से ये यूके सीरीज़ स्टार्ट हुई थी। अब देखिए हरिद्वार कहाँ स्थित है, तो हरिद्वार अट्ठावन और चौहत्तर के जहाँ पे मिलता है वहाँ पे स्थित है। अट्ठावन मैंने आपको बताया था सबसे बड़ा है, अभी आप यहाँ पे दिखाया था मैंने आपको कि सबसे लंबा कौन सा हो गया अट्ठावन, और अट्ठावन में एक और कौन सा स्थित है, बद्रीनाथ। बद्रीनाथ भी आपका अट्ठावन पे है, तो बद्रीनाथ से ही ऋषिकेश होते हुए ही ये पूरा जाता है बद्रीनाथ तक, तो ये आपका अट्ठावन हो गया, फिफ्टी एट। फिर है कि आपका केदारनाथ कहाँ है, केदारनाथ है आपका 109 पे। फिर है यमुनोत्री, यमुनोत्री आपका एक सौ सॉरी नाइन्टी फोर पे है, और गंगोत्री आपका 108 पे। तो गंगोत्री और केदारनाथ को आप एक सौ एक साथ याद कर सकते हैं, 108 और 109। फिर आपका बद्रीनाथ हो गया अट्ठावन और यमुनोत्री हो गया 94। अब है रेल परिवहन, तो रेल परिवहन की बात की जाए तो रेलपथ कहाँ कहाँ है, एक तो हरिद्वार जनपद में है, देहरादून में है, पौड़ी में है और उधम सिंह नगर में है।
इसके अलावा नैनीताल में है और चंपावत में है। तो सबसे ज़्यादा जो रेल लंबाई है वो हरिद्वार में है, जबकि सबसे कम कहाँ है? पौड़ी में। पौड़ी में केवल कोटद्वार में है। अब है राज्य में सर्वप्रथम रेल कब चली थी? तो ये चली थी आपकी 1884 से 1884 में, अठारह सौ चौरासी में ये चली थी रामपुर से काठगोदाम। लेकिन अगर भारत की बात की जाए कि भारत में सबसे पहले रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी, तो वो चली थी मुंबई से थाने के बीच। ये भी आप क्वेश्चन याद रख सकते हैं साथ में। और हरिद्वार और देहरादून के बीच में रेलवे लाइन कब जुड़ी थी, तो ये जुड़ी थी आपकी 1900 में। राज्य में कुल रेल स्टेशन या हॉल्ट कितने हैं? 41। और बड़ी रेल लाइन के लिए टर्मिनल स्टेशन कहाँ पे है, तो वो है आपके काठगोदाम नैनीताल और कोटद्वार पौड़ी में। और छोटी रेल लाइनों के लिए टर्मिनल स्टेशन कहाँ पे है, तो वो है आपका टनकपुर चंपावत में। तो आज आपका परिवहन भी हो गया, एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ें भी हो गई हैं, इसके साथ साथ आपके प्रमुख संग्रहालय वगैरह जो जो चीज़ें आपकी उत्तराखंड में छुटी हुई थी वो सारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई हैं। तो अब हम मिलेंगे आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक में। तब तक के लिए bye bye, take care, good luck for your exam.